अस्सलाम वालेकुम और अभी हम बात करते रहेंगे PowerPoint प्रेजेंटेशंस बनाने की। पिछली दफ़ा हमने देखा था कि हम थीम कैसे चूज़ करते हैं, थीम के बाद टाइट हम जो टाइटल देना चाहते हैं वो क्या होगा, हेडिंग क्या होगी, बॉडी टेक्स्ट क्या होगा। फिर हमने ये भी देखा कि हम जो साथ में अगर कोई ग्राफ डालना चाहते हैं तो वो हम कैसे डालेंगे। आइए उस प्रेजेंटेशन को अब हम थोड़ा सा आगे लेकर जाते हैं। तो पिछली दफ़ा हमने ग्राफ और टेक्स्ट किया था, तो हम इस दफ़ा चेंज करते हैं और एक सब सेक्शन डालते हैं। सब सेक्शन पिछली दफ़ा हमने Introduction की बात की थी और हमने कहा कि जी Introduction में कि हालात क्या हैं, क्या हो रहा है, डेटा क्या कहता है। अगला सेक्शन जो हम बात करेंगे वो ये करेंगे कि एक्शन क्या लिया जा सकता है इसके बारे में। तो हमारे पास मेन हेडिंग आ जाती है can we do something about it, और अगला जो हम सब हेडिंग ज़रूरी नहीं होती कि आप दें, मगर अगर आप दे रहे हैं तो तो अब हमने जो हेडिंग और सब हेडिंग जो तरीका है हमारा, जो स्टाइल है वो ये है कि हम जिस तरह आ, कोशिश करते हैं कि ये बात जो है, जो मेन की मैसेज है या की पॉइंट है, वो हम अपने हेडिंग या सब हेडिंग में दे दें ताकि लोगों के जहन में वो उतर जाए। अब हम अगली स्लाइड बनाते हैं और इसका स्टाइल फिर हम चेंज करते हैं और हम देखते हैं कि जी यहाँ पर हम आ जाते हैं और हम कहते हैं कि तो हमने लिखा है ऑल एजेस एवरीवेयर, यानी कि सारे उम्र के लोग जिधर भी हैं पूरे Pakistan में जहाँ पर भी हैं, उनको हमने आवाज़ दी, उनको हमने ललकारा है कि जी आओ सुनो, हमारी बात सुनो। और क्यों सुनो? प्लांट ट्री, यानी कि एक दरख्त प्लांट करें। अब हमने ये तो दे दी हेडिंग, तो लोगों को पता चल गया कि हम बात क्या करने जा रहे हैं। अब हम कहते हैं यहाँ पर कि जी हम एक स्मार्ट आर्ट बना देते हैं साथ में। स्मार्ट आर्ट के आपने देखा होगा बहुत से आपके पास ऑप्शंस हैं। यहाँ पे एक एरार की भी आ सकती है, ये तो खैर सारे हैं। लिस्ट है, प्रोसेस है, स्टाइल है, एरार की है, रिलेशनशिप है, मैट्रिक्स है, पिरामिड है, पिक्चर है और बहुत से और भी तरीके हैं। अब हम बात कर रहे हैं प्लांटिंग अ ट्री की और उसमें हम बताते हैं कि जी आपका प्रोसेस क्या होगा अगर आप दरख्त को प्लांट करेंगे। So we want to show something like this कि जी साइकिल है और आपने ये एंटर किया। पहला वाला है, आपने कहा कि जी यहाँ पर पहला स्टेप वन जो है।
वो है प्लांट अ ट्री, ठीक है। अगला हमने स्टेप दिया जी नर्चर इट्स ग्रोथ। फिर हमने कहा कि जी हमने एक दरख्त लगाया है, उसकी हमने परवरिश की है, पानी दिया है, उसमें खाद डाला है और भी जो चीज़ें होती हैं करने वाली वो हमने की हैं। और उसके बाद tree grows to full age, यानी कि जो एक दरख्त की पूरी एज होती है ना, बड़ा सा हो जाता है, पत्ते शत्ते सारे आ जाते हैं, तो आपने ये एक प्रोसेस किया। इसके बाद जो चौथी चीज़ है ट्री नर्चर्स लाइफ, यानी कि जो यही दरख्त है ये अब जो इस दुनिया में हम हैं उसको नर्चर करना शुरू करता है, उसमें ऑक्सीजन देना शुरू करता है, उसमें हरियाली देना शुरू करता है। जो एक इकोसिस्टम अल्लाह मियाँ ने बनाया है या जो एक एक जो इस पूरी नेचर की एक इकोसिस्टम है, जो प्रोसेस है, उससे वो उसको नर्चर करना शुरू करता है और वो ज़िंदगी देना शुरू करता है। और आखिर में इसकी वजह से क्या होता है, positive contribution to climate change. तो हम जब दरख्त लगाते हैं ये सारा प्रोसेस होता है और जो क्लाइमेट चेंज है वो पॉजिटिवली अफेक्ट होता है। तो आपने देखा कि हमने एक स्मार्ट आर्ट के ज़रिए हमने पूरा प्रोसेस, बजाय इसके कि हम एक बोरिंग बुलेट पॉइंट्स में देते, हमने एक प्रोसेस बता दिया कि जी ये होता रहता है और ये एक साइकिल है जो हमें मेंटेन करना है। तो हम एक विजुअली अपने जो प्रेजेंटेशन है उसको लफ्ज़ों के ज़रिए और इमेजेस के ज़रिए हम इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। Just to show you some other options, आप अपने जो PowerPoint है उसमें इमेजेस भी डाल सकते हैं, कोई पिक्चर्स हैं वो डालना चाहते हैं, आपने इमेज डाल दी। इसी तरह आप अगर वीडियो डालना चाहते हैं तो आप एक वीडियो भी इंसर्ट कर सकते हैं। अगेन आपने कहीं यहाँ पर सिलेक्ट की भी होगी वीडियो और वो इसमें एम्बेड हो जाती है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप PowerPoint प्रेजेंटेशन के साथ कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो आप ट्रांजिशंस जो हैं, यानी कि एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पे ऑटोमेटिकली एक प्रेजेंटेशन कैसे मूव करती है, कट करती है या फेड इन करती है, पुश करती है, वाइप करती है। आप ये भी चूज़ कर सकते हैं कि एक जो एनिमेशन है उसको अगर आप डिटेल्ड एनिमेशन चाहते हैं हर एक टेक्स्ट के अंदर, आप वो भी दे सकते हैं। आप टेक्स्ट आपका कैसे अपीयर हो रहा है और कैसे निकल रहा है बाहर, आपके पास ये सारे ऑप्शंस मौजूद हैं और बहुत इजी है इनको इस्तेमाल करना। अगर हम इसको देखते हैं इसके साथ इस स्लाइड में हम कहते हैं कि जी हमने इसको अपीयर करना है तो आप देखोगे कि ये एकदम से ऐसे अपीयर हो जाती है या नंबर वन आ जाता है। इसका मतलब है कि आपने एनिमेशन की हुई है और इसकी जो एनिमेशन की डिटेल्स हैं वो आपके पास यहाँ पर आ जाती हैं and you can sort of see के ऑन क्लिक भी हो सकता है, विद प्रीवियस भी हो सकता है, ऑटो ड्यूरेशन है या आप डिफ़ाइन भी कर सकते हैं। तो सिंपल एनिमेशंस हैं, सिंपल चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनके साथ आप PowerPoint इस्तेमाल करते हुए अपनी प्रेजेंटेशन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। Thank you.